सब्सक्राइब कीजिए astrowish यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि मेरे द्वारा अपलोड की हुई सारी यूट्यूब वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे दोस्तों। दोस्तों मैं Vishal Soni astrowish YouTube channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जन्म कुंडली में होने वाले धन योगों के बारे में। महर्षि पराशर ने किन किन भावों को एक साथ करके किन किन ग्रहों की युतियाँ होती है, किन किन विशेष भावों में उनकी प्लेसमेंट होती है, उससे धन योग बनता है, उन सब चीज़ों के बारे में बताया था। आज उनमें से कुछ सूत्र मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ और अगर आपकी जन्म कुंडली में यह योग का निर्माण हो रहे हैं तो संभव है कि आप जीवन में एक न एक दिन धनवान बनेंगे दोस्तों। तो सबसे पहला सूत्र मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, जब कुंडली में जो लग्न का स्वामी होता है, आपकी कोई से भी कौन से भी लग्न की कुंडली हो दोस्तों, जो लग्नेश होता है वह लग्नेश अगर दसवें भाव में स्थित हो, कुंडली का लग्नेश अगर दसवें भाव में स्थित हो तो व्यक्ति को पिता से बहुत ही ज्यादा धन प्राप्त होता है। दूसरा सूत्र जो महर्षि पराशर ऋषि ने बताया था वह यह है, मेष राशि या कर्क राशि, इन दोनों राशि में जन्म कुंडली में यह राशि कोई सी भी जगह आपके आ सकती है। मेष राशि या कर्क राशि, इन दोनों राशि में अगर बुध स्थित होता है, किसी भी व्यक्ति के अगर मेष या कर्क राशि में बुध स्थित है तो वह अपने जीवन काल में बहुत ही धन संपत्ति अर्जित करता है, धनवान बनता है। यहाँ तक कि ऐसे लोगों को करोड़पति तक बनते हुए देखा गया है। यही शर्त है कि आपका जो बुध है वह मेष या कर्क राशि, इन दोनों राशियों में से किसी भी एक राशि में होना चाहिए, प्लेसमेंट उसकी किसी भी जगह हो। तीसरा सूत्र यह है कि जब देवगुरु बृहस्पति आपकी जन्म कुंडली में नवम भाव या ग्यारहवें भाव में स्थित हो, साथ ही सूर्यदेव पंचम भाव में स्थित हो, तो यह भी एक बहुत ही बड़ा धनवान योग बनता है दोस्तों। चौथा सूत्र जो उन्होंने बताया वो परिवर्तन योग पर है। शनि ग्रह को छोड़कर जब दूसरे भाव के ग्रह नौवें भाव में और नौवें भाव के ग्रह दूसरे भाव में स्थित होते हैं, तब वह जातक अपने जीवन काल में करोड़पति बनता है दोस्तों। बस शर्त यह है कि इसमें शनिदेव का राशि परिवर्तन नहीं होना चाहिए। पांचवा सूत्र यह है दोस्तों कि जब चंद्रमा या गुरु या चंद्रमा और शुक्र दोनों की युति पंचम भाव में हो, चंद्रमा या गुरु या चंद्रमा या शुक्र, इन दोनों की युति अगर पंचम भाव में हो तो यह भी एक बहुत ही बड़ा धनवान योग होता है। जीवन में व्यक्ति बहुत ही ज्यादा धन संपत्ति अर्जित करता है।
छठा सूत्र यह है दोस्तों कि जब टेंथ हाउस का जो स्वामी है, टेंथ हाउस का जो ऑनर है, अगर वह लग्न में आ जाए तो भी ये पिता से धन प्राप्ति का सूचक होता है दोस्तों। जो फर्स्ट मैंने आपको सूत्र बताया था कि लग्न का स्वामी टेंथ में आ जाए या टेंथ का स्वामी लग्न में आ जाए, ये दोनों ही एक दूसरे के विपरीत है दोस्तों, और दोनों में व्यक्ति को पिता से धन की प्राप्ति होती है। दोस्तों सातवां योग यह है, यह व्यक्ति को बहुत ही ज़्यादा कठिन परिश्रम करवाता है, लेकिन कठिन परिश्रम के बाद व्यक्ति को बहुत ही ज़्यादा धन संपत्ति अर्जित करवा देता है, धनवान बना देता है। यह योग यह है दोस्तों कि जब दूसरे भाव का स्वामी सेकंड हाउस का ओनर जब व्यक्ति के एट्थ हाउस में आकर बैठता है जन्म कुंडली के, तब तो व्यक्ति को कठिन परिश्रम से धन की प्राप्ति करवाता है, लेकिन व्यक्ति को कहीं ना कहीं से गड़ा हुआ धन प्राप्त हो जाता है और व्यक्ति अचानक से अरबोपति हो जाता है, करोड़पति हो जाता है, धनवान हो जाता है दोस्तों। आठवां सूत्र यह है दोस्तों कि जब सूर्य छठे घर में स्थित हो या ग्यारहवें घर में स्थित हो, तब भी व्यक्ति के धनवान होने का योग बनता है। व्यक्ति अपने पूर्वजों की संपत्ति अर्जित करता है या पूर्वजों के द्वारा किए अच्छे कर्मों से वह धनवान बनता है दोस्तों। लेकिन छठे और ग्यारहवें का सूर्य व्यक्ति को धनवान बनाता है दोस्तों। और इसी के साथ अगर राहु भी छठे और ग्यारहवें में इन दोनों भावों में स्थित हो सूर्य के साथ, वैसे यह ग्रहण दोष तो बना देगा, पितृदोष भी बना देगा, लेकिन व्यक्ति को अचानक से धन की प्राप्ति भी करवा देता है। राहु जो भी देता है अचानक से देता है और सूर्य छठे और ग्यारहवें भाव में व्यक्ति को अचानक से धन की प्राप्ति भी करवा देता है दोस्तों। नवा धन योग यह है दोस्तों कि जब छः आठ बारह छः आठ बारह के जो स्वामित्व वाले ग्रह होते हैं, छः आठ बारह के जो ऑनर वाले ग्रह होते हैं, अगर वो छः आठ बारह ही भावों में हो और किसी दूसरे केंद्र भाव में नहीं हो तो व्यक्ति को अचानक से करोड़पति बना देते हैं, अचानक से वह व्यक्ति धनवान बन जाता है दोस्तों। आपने भी देखा होगा बहुत सारे लोग बिना कुछ करे या बहुत पहले बहुत गरीब होते थे, लेकिन अचानक से उनके पास इतना पैसा आ जाता है कि वो करोड़पतियों की सूची में आने लग जाते हैं। छः आठ बारह के ग्रह छः आठ बारह में ही होते हैं, तब यह जाकर फलित होता है दोस्तों। दसवां योग यह है दोस्तों कि जब सप्तम भाव में मंगल और शनि बैठे हो या दसवें भाव में मंगल शनि बैठे हो, ग्यारहवें भाव में मंगल शनि बैठे हो और इनके साथ अगर राहु की युति हो जाए तो व्यक्ति को अचानक से करोड़पति बना देते हैं दोस्तों। वैसे यह योग अगर सप्तम भाव में मंगल शनि की युति होगी तो व्यक्ति के वैवाहिक जीवन में परेशानी देते हैं, या हो सकता है कि उसका विवाह बहुत लेट हो गए, लेकिन व्यक्ति को धन संबंधी मामलों में ज़्यादा परेशानी देखने को नहीं मिलती है दोस्तों। तो दोस्तों आज मैंने आपको ये दस सूत्र बताए हैं जो ऋषि पराशर ने अपने ज्योतिष ग्रंथ में बताए गए हैं दोस्तों, वह मैंने आपके सामने रखे हैं। अगर आपकी जन्म कुंडली में यह योग बन रहे हैं, कोई सा भी एक भी योग अगर आपकी जन्म कुंडली में यह बन रहा है दोस्तों, तो निश्चित है कि आप भी आपके जीवन काल में बहुत ही ज़्यादा धनवान होने वाले हैं दोस्तों।
हो सकता है आपको थोड़ा बहुत परिश्रम करना पड़े, क्योंकि परिश्रम के बिना कोई भी चीज़ प्राप्त नहीं होती है, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि आप थोड़ा परिश्रम करें और आपको अचानक से बहुत ही ज़्यादा धन की प्राप्ति हो जाए। यह योग आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकर होते हैं, बहुत ही ज़्यादा आपको शुभ फल प्राप्त करवाते हैं। दोस्तों।
आई होप कि मेरे द्वारा बताई गई जानकारी आपके लिए हेल्पफुल और महत्वपूर्ण रही होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसे दूसरों के साथ भी शेयर कीजिए, जिससे कि दूसरे लोग भी इस चीज़ का फायदा उठा सके। दोस्तों बने रहिए इस चैनल के साथ। मेरा नाम है विशाल और आप देख रहे हैं astrowish यूट्यूब चैनल। जय श्री कृष्ण।